आज के वीडियो में आपको रणबीर कपूर के डैडी बनने के बारे में बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर दें। जैसा कि आप सब जानते हैं कि रणबीर कपूर और Alia Bhatt soon to be parents बनने वाले हैं और दोनों ने ही शादी के बाद तुरंत अपनी प्रेगनेंसी अनाउंसमेंट भी अपने फैंस के साथ शेयर कर दी। यूजुअली ऐसा होता है कि सेलिब्रिटीज़ अपनी ऐसी बातें छुपा कर रखते हैं और वो ऐसी बातें अपने फैंस को एक सरप्राइज़ के तौर पर देना चाहते हैं या वो ऐसी बातें अपने फैंस को कुछ इंटरेस्टिंग वे में बताना चाहते हैं। बट आलिया भट्ट और रणबीर कपूर को पेरेंट्स बनने की इतनी खुशी है कि उन्होंने ये खबर ऐसे ही अनफिल्टर्ड और रॉ अपने फैंस के साथ शेयर कर दी। और अब ये भी देखा जा सकता है कि रणबीर कपूर अपने आने वाले बेबी के बारे में बात करते हुए कितना खुश दिखाई देते हैं और डैडी बनने की खुशी उनके चेहरे से नजर आती है। रिसेंटली जब रणबीर कपूर को पापराजी ने स्पॉट किया तो उन्हें कॉन्ग्रेचुलेट किया और उनसे इस बारे में बात की, जिस पर रणबीर कपूर बहुत ही फ्रैंकली और बहुत ही खुशी में कहते गए कि तुम चाचा बन गए, तुम मामा बन गए। इसके बाद रणबीर कपूर को अपनी बेबी के लिए पेरेंटिंग टिप्स लेते हुए भी देखा जा रहा है। जी हाँ, एक वीडियो सामने आई है जिसमें देखा जा सकता है कि रणबीर कपूर बेबी को संभालते किस तरह हैं और बेबी के डिफरेंट काम करते कैसे हैं, ये सब सीख रहे हैं। इस वीडियो में देखा जा सकता है कि रणबीर कपूर बेबी का डायपर चेंज करना सीख रहे हैं, बेबी को फीडर पिलाना सीख रहे हैं, बेबी को गोद में उठाना सीख रहे हैं और बेबी को बफ दिलाना भी सीख रहे हैं। देखा जा सकता है कि रणबीर कपूर बेबी के आने से पहले बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं और ये भी देखा जा सकता है कि वो ये सारी ड्यूटीज सिर्फ आलिया पर ही नहीं डालने वाले, वो खुद भी इसमें पूरा का पूरा आलिया का साथ देने वाले हैं और बेबी के कुछ काम वो खुद भी करने वाले हैं। और इसके लिए वो अभी से बेबी के आने के बहुत पहले ही वो इन सब के लिए टिप्स भी लेने लगे हैं। रणबीर कपूर जैसा फादर मिलना बेबी के लिए वैसे ही बहुत प्राउड की बात है, लेकिन जब रणबीर कपूर बेबी का डायपर चेंज करना, बेबी को फीड करवाना सीख रहे हैं तो ये सब देखकर फैंस रणबीर कपूर को बहुत ज़्यादा प्रेज कर रहे हैं और फैंस का यही कहना है कि रणबीर कपूर की यही वो बातें हैं जो उन्हें बहुत अच्छी लगती हैं। रणबीर कपूर शादी से पहले तक प्ले बॉय कहलाने के लिए मशहूर थे, लेकिन अब एकदम से शादी के बाद रणबीर कपूर जिस तरह से रिस्पॉन्सिबिलिटीज उठाते हुए दिखाई दे रहे हैं, ऐसा बहुत कम दिखाई देता है और रणबीर कपूर के इसी चीज को लेकर सब उन्हें बहुत ज़्यादा प्रेस कर रहे हैं। आपको रणबीर कपूर का इस तरह से उनके बेबी के आने से पहले पेरेंटिंग टिप्स लेते हुए वीडियो कैसी लगी, हमें कमेंट्स में बताना ना भूलिएगा।